मैं आपको बता दूं, यहाँ पे लोग अपनी जान देते हैं कूद के ऊपर से। ये काफ़ी गहरा है। अब पता नहीं हम शाम के टाइम पे जा रहे हैं, काफ़ी डरावनी है, फिर भी हम आपको दिखाने के लिए जा रहे हैं।
गयासुद्दीन तुगलक को ऐसा श्राप मिला जिसके कारण उसके बेटे ने ही कर दी उसकी हत्या और वहां का बादशाह बन गया।
हेलो दोस्तों, आप सबका स्वागत है आपके अपने चैनल Swargtrip में। आज हम दिल्ली के ऐसे किले आए हैं जो काफ़ी इतिहासों से घिरा हुआ है। चलिए इस किले को हम अंदर से एक्सप्लोर करते हैं, कैसा दिखता है। चलिए अंदर चलते हैं।
आज हम आए हैं जो दुनिया की नज़रों से दूर कई रहस्य छुपाए बैठा हुआ है। भारत की राजधानी दिल्ली में tughlakabad का किला, जिसे आर्कियोलॉजी सर्वे टीम देखभाल करती है। Nearest metro station Tughlakabad metro station है, जो तीन किलोमीटर की डिस्टेंस में है। आपको मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा जिससे आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। ये पूरा हिस्सा पूरे छः किलोमीटर के क्षेत्र में फैला हुआ है और ये किला दिल्ली का सबसे बड़ा tughlakabad का किला दिल्ली के सात शहरों में से तीसरा शहर है। इसके पास गयासुद्दीन तुगलक का मकबरा भी बना हुआ है, जो लाल बलुआ पत्थर से बना हुआ है।
तो चलिए दोस्तों, मैं आपको बताना चाहता हूँ, गयासुद्दीन तुगलक के जो सैनिक थे वो उनके ये घर थे। ये यहाँ पे विश्राम करते थे, यहाँ पे वो रहा करते थे उस समय। इमेजिनेशन आप कर सकते हैं। चलिए दोस्तों, मैं आपको राजा की बावली दिखाता हूँ, जिसे जलकुंड भी कहते हैं। यहाँ पे राजा महाराजा नहाते थे और अपनी रानी के लिए नहाने के लिए आवश्यकता के हिसाब से पानी के लिए बनवाया गया था। थोड़ा नीचे दिखा, काफ़ी गहरा है, पाँच मंजिल की जितना गहरा है। और यहाँ पे कहते हैं लोग, यहाँ पे लोग काफ़ी कूद के अपनी जान देते हैं। तो हम यहाँ से चलते हैं, आपको नीचे से जाके दिखाते हैं कैसा है।
मैं आपको बता दूं, यहाँ पे लोग अपनी जान देते हैं कूद के ऊपर से। ये काफ़ी गहरा है। अब पता नहीं हम रात शाम के टाइम पे जा रहे हैं, काफ़ी डरावनी है, फिर भी हम आपको दिखाने के लिए जा रहे हैं। तो दोस्तों हम नीचे आ चुके हैं, आप ये जगह देख सकते हैं। लोग यहाँ से कूद के अपनी जान देते हैं वर्तमान में। फिलहाल इसे छोड़ते हैं, मैं आपको बताना चाहता हूँ यहाँ पे राजा और रानियाँ नहा नहाने के लिए बनाया गया था। यहाँ पे पहले पानी हुआ करता था, वहाँ से पानी पानी गिराया जाता था और यहाँ पे भरा हुआ रहता था, तब यहाँ पे लोग नहाते थे। थोड़ा नीचे से आप देख लीजिए, मैं बता दूँ। और नीचे जाने का मन तो कर नहीं रहा, अब जल्दी यहाँ से निकलते हैं, थोड़ी डरावनी सी जगह है। चलिए चलते हैं यहाँ से। कुछ आवाज़ आई है।
अब हम बात करते हैं इसके इतिहास के बारे में। ये बात है चौदहवीं शताब्दी की, जब तुगलक वंश और खिलजी वंश के बीच बहुत बड़ा युद्ध हुआ। तेरह सौ बीस इक्कीस के बीच खिलजी वंश को हराकर दिल्ली में अपना राज्य पक्का किया। गयासुद्दीन तुगलक ने जीत की खुशी में बनवाया इतना बड़ा किला, इतना बड़ा दुर्ग। इस किले को बनने में चार वर्ष का टाइम लगा। तेरह सौ इक्कीस में बनना शुरू हुआ, तेरह सौ पच्चीस में ही बन के तैयार हुआ। इस किले को अरावली पहाड़ों के पत्थरों से बनवाया गया है। तुगलक वंश का दिल्ली सल्तनत में पहला शासक गयासुद्दीन तुगलक बना, जिसने आठ सितंबर तेरह सौ बीस में दिल्ली में सिंहासन पर बैठा। गयासुद्दीन तुगलक को दिल्ली में तुगलक वंश का संस्थापक भी माना जाता है। गयासुद्दीन ने उनतीस बार मुगलों का आक्रमण विफल किया और अपने नाम के साथ गाजी शब्द को जोड़ा। तेरह सौ तेईस में गयासुद्दीन तुगलक ने अपने बेटे मोहम्मद को उत्तराधिकारी घोषित कर दिया। यह है विजय स्तंभ। तुगलक वंश में जब कोई युद्ध जीतते थे तब सारी सेना यहाँ इकट्ठा हुआ करती थी और उत्साह बढ़ाते थे। दूसरी तरफ शोक स्तंभ है, जिसमें तुगलक वंश को युद्ध में हार का सामना करना पड़ता है, तो यहाँ पर शोक मनाया जाता है हार का।
ये पूरा जंगल छः किलोमीटर के क्षेत्र में फैला हुआ है और काफ़ी खतरनाक भी माना जाता है। यह है चौदहवीं शताब्दी का मीना बाजार, जिसमें छोटे छोटे दुकान हुआ करते थे। इसमें उस समय काफ़ी चहल पहल हुआ करती थी और दिए से रात को जगमगाती थी ये बाजार। गयासुद्दीन का पिता कोरोना तुर्क गुलाम था। गयासुद्दीन तुगलक एक कट्टर मुसलमान था जो इस्लाम धर्म का गहरा पालन करता था और अपने मुसलमान जनता को इस्लाम धर्म के नियमों का पालन करने का दबाव डालता था। अन्य धर्मों पर दबाव तो नहीं डालता था, मगर कोई मदद भी नहीं करता था। तेरह सौ बीस इक्कीस के ड्यूरेशन में एक संत आए गयासुद्दीन तुगलक के दरबार में। संत ने गयासुद्दीन से थोड़ा सा पानी मांगा पीने के लिए। गयासुद्दीन ने घमंड में पानी देने से इनकार कर दिया। जा, जो तेरा बड़ा बेटा होगा, जिससे तू सबसे ज्यादा प्यार करता होगा, वही तेरा मौत का कारण बनेगा और ये किला कभी पूरा नहीं होगा। इसीलिए इस किले को ध्वस्त किला भी कहते हैं। कुछ समय बाद गयासुद्दीन तुगलक बंगाल अभियान से लौटते समय tughlakabad के आठ किलोमीटर के दूरी पर स्थित अफगानपुर के एक महल में प्रवेश करते ही वह महल गिर गया, जिसमें दबकर तेरह सौ पच्चीस में मौत हो गई गयासुद्दीन तुगलक की। इब्न बतूता के अनुसार गयासुद्दीन की हत्या उसके पुत्र मोहम्मद बिन तुगलक के षड्यंत्र के माध्यम से हुआ। गुजरते समय के साथ ये किला लुप्त हो रहा है। इस जगह पर शाही गेस्ट रहा करते थे उस समय के।
ये है गयासुद्दीन का मकबरा जो तुगलक किले के जस्ट सामने है। किले के साथ ही इस मकबरे का भी निर्माण शुरू हुआ था। गयासुद्दीन ने अपने जीवन काल में ही ये मकबरा बनवाया था। तेरह सौ बीस पच्चीस के बीच निर्माण कार्य समाप्त हुआ था। मकबरे का वास्तुकला भारतीय इस्लामिक शैली में डिजाइन की गई है। मकबरा ऊंची दीवारों से घिरा हुआ है। इस मकबरे में तीन कब्रें हैं। केंद्र कब्र गयासुद्दीन तुगलक की है। अन्य दो कब्रें बेटे मोहम्मद बिन तुगलक और उसकी पत्नी मखदूम ए जहां की है। मखदूम ए जहां की कब्र को बाद में जोड़ा गया होगा। किसी भी प्रकार का कोई पुरालेख नहीं है मकबरे के बारे में।